Hi everyone, welcome back to my channel Quick Fix India, मेरा नाम है रवी चंदराना, आज के टॉपिक में मैं लेके आओ आपके लिए पिरेली का Diablo Rosso 2, ये टायर का आज देखेंगे, ये टायर के क्या-क्या खूबी आई आज के वीडियो में हम देखेंगे, दोस्तों वीडियो चालू करने के पहले एक रिक्वेस् टायर के लिए और इंडिया में मोस्ट अब दाइक के लिए इंडिया में टायर लाती है, दोस्तों मुझे ऐसा लगता है, अगर आप सूपर बाइक राइडर हो, इस टायर की जो की पिरेली डियाबलोरोसो 2 है, इसका इंटोड़क्शन देने की कोई जरूरूरत नहीं है, लेकिन तो भी मैं बताना चाहूंगा, पिरेली ने डियाबलोरोसो को 2002 में लाँच किया था, 2002 के काफी सक्सेस के बाद में कमपनी ने हमेशा अपग्रेड़ेड वर्जन लाया है, 2002 के बाद में जो वर्जन आया है दोस्तों तो आज करन वर्जन जो है डियाबलोरोसो 2 है, डियाबलोरोसो 2 में क्या-क्या खूबी आए इस वीडियो में आम देखेंगे आज, पिरेली डियाबलोरोसो 2 की बात करते हैं, यह एक स्पोर्ट्स कैटेगरी का टायर है, इसे लेकिन आप टूरिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हो, स्टीट पे भी यूज़ कर सकते हो, इस टायर is excellent for all road conditions, तो दोस्तो देखते है, पिराली डियाबलोरोसो 2 में क्या खासियत है, दोस्तो यह जो है रियर पैटन है, डियाबलोरोसो 2 का, दोस्तो ट्रेट के मिडल पॉर्शन की बात करते है, ट्रेट के मिडल पॉर्शन में 75% मिडियम हाट कंपाउंड दिया है, औ आपको grip की जादा जरूरत रहती है, इसलिए कमपनी ने soft compound का use किया है, 75% जो ट्रेट है, वो एक मिडियम हाट कंपाउंड है, उसके वज़े से service life आपकी टायर की अच्छी मिलेंगी आपको, सो mileage भी अच्छा मिलेगा और life भी अच्छी मिलेंगी, दोस्तो और एक बात बता इवन ली वेर आउट होगा, तो एक अच्छा benefit इसका यह है, रियर टायर में दोस्तों कमपनी ने BI compound का use किया है, ये compound से excellent stability मिलेगा, extended service life मिलेगा, जो कि life आपका टायर का जादा रहेगा, और grip भी अच्छा रहेगा, compound में कमपनी ने silika का भी यूज किया है, silika से अच्छी बेतर weed grip मिलती है, डाय गिप भी अच्छी मिलती है, और एक राइडिंग comfort जो है, वो एक अच्छा मिलता है, ये टायर में एक zero degree steel belt, जो की पिरेली का एक patented product है, और उन्होंने एक rayon यूज किया है, और side wall में भी एक rayon यूज किया है, जो की एक धागा है, दोस्तों ये जो trade दिख रहे हैं आपको, this is for water evacuation, so इसे अच्छी एक wet grip मिलेंगी, wet weather condition में काफी अच्छा perform करेगा, speed index की बात करते हैं, speed index में company ने H rated और W rated ये दो टायर बना है, H rated के टायर ये KTM के लिए, Benelli TNT 25 के लिए, या फिर आप Benelli 300 देख लो, उसके अंदर H rated टायर है, और आप कोई सुपर बाइक लेते हो, जो 650 CC के ऊपर है, उसके लिए सारी टायर के लिए company ने W rated टायर बना है, जो की 270 के speed तक चलते है, rear टायर की size availability की बात करते हैं, दोस्तों, rear टायर जो है 150, 60, 17, ZR 17 से शुरू होता है, 240, 45, ZR 17 तक इनके सारे sizes available है, दोस्तों, mostly सारी सुपर बाइक से यह पिरेली ने Diablo 202 में tires बनाए है, आप description में जाके check कर सकते हो, क्या-क्या size available है हमारे पास में, यह front tire की बात करते हैं, front tire में company ने single compound का use किया है, और front tire में company ने 2 sizes available किये, पहला size है 110, 70, 17 और second size है 120, 70, 17, 110, 17 जो की pulser में लगा सकते हैं, या फिर आप उसे KTM में लगा सकते ह सारी सुपर बाइक में यह tire आगे में लगता है, तो price range की बात करते है, price range जो Diablo 202 की start होती है, 4500 से 20,000 तक, आपको अगर आपके specific tire की inquiry करनी है, तो आप visit कर सकते हो, tiremarket.com पे जिसका link में description में डाला है, आप वहाँ जाके आपके tire की price पता कर सकते हो, बात करते हैं, दोस्तों the date of purchase of the tire, बात करते हैं, यह कौन से कौन से गाड़ी में fit होता है, tire, यह आप Pulsar में डाल सकते हो, KTM में डाल सकते हो, कावा। divine, कि सारी sports bike में डाल सकते हो, I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिए अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए Riders, please wear helmet, driver, please wear seatbelt Keep the road clean, keep the road safe, keep the city clean Thank you